चलू तब किसान भाई बहन मने अब हमरे मन देखब कि रबी कर जे तिलहनी फसिला है सेकर में तोरी, राई या कि सरसों कर बारे में। तो इकर उन्नत किस्म है वरुणा, पूसा, अग्रणी और शिवानी। भाई उन्नत किस्म कर तो जानकारी होलक। अब ई उन्नत किस्म के खेत में का नियर लगाल जाए, खेत कर तैयारी का नियर करल जाए। तो खेत कर तैयारी लगिन खरीफ फसल कर कटनी करल पाछे जेकर से माटी के उलट देल जायल उ हर से खेत के दू धाव जोइत के और पाटा दे देवे। चलो अब खेत कर तैयारी होलक तो खेत में माइंद डाले जरूरी है, उकर से पैदावार बढ़ी। तो माइंद का होए चाहिए? सरसों कर खेती लगिन 32 किलो नाइट्रोजन, 16 किलो फास्फोरस और 8 किलो पोटास प्रति एकड़ कर दर से देख बताल जाए है। इकर आपूर्ति लगिन ई माइंद मनक प्रबंध करे चाहिए। बिहिन लगाए बेरा यूरिया 35 किलो प्रति एकड़, फास्फोरस 100 किलो प्रति एकड़, म्यूरेट ऑफ पोटास 15 किलो प्रति एकड़ में देख चाहिए। और अब बिहिन लगाए कर 20 दिनक बादे यूरिया 35 किलो प्रति एकड़ में प्रयोग करे चाहिए। अब बिहिन लगाए बिहिन काला खेरोरे मन लगाब सके जानू। सरसों कर बिहिन के लगाए ले हर कर पाछे बटक कूड़ से करल जायल। इकर ले दर से दर कर दूरी 12 इंच माने कि 1 फुट और पौधा से पौधा कर दूरी 3-4 इंच होए चाहिए। बिहिन महीन होयल सेकर चलते बाला के मिसाए के बिहिन लगा ले बिहिन एके नियर रूप में गिरेल। माइंद मन के कूड़ों में दे देले बेस रहेल। बिहिन लगाए बेरा जदी भूई तनी भिंजल ना लागे तो एक धाव तनी मनी हलुक पानी पटाए देख चाहिए। बिहिन लगाए कर 15 दिनक पाछे पटाए जरूरी रहेल। दर से जदी और पौधा मन बढ़ जाए उके उखराए के पौधा कर दूरी के 3-4 इंच कर देख चाहिए। अब भाई पानी का लखे पटाल जाए सरसों कर खेती में। सरसों कर फसल में जैसन जरूरत रहे तैसने 2 से 3 धाव पानी पटाए जरूरी है। फूल आए से पहले और फर लागे बेरा पानी पटाए जरूरी है। टॉप ड्रेसिंग सरसों कर बिहिन लगाल कर बादे लगभग 20 से 25 दिन कर बादे पानी पटाल पाछे 35 किलो यूरिया के प्रति एकड़ कर दर से छींट देख चाहिए।
अब किसान भाई फसल कर सुरक्षा करे है तो एडिफ या लाही से फसल कर सुरक्षा कैसन करल जाए सके जानू। फूल आएक बेरा छोटे छोटे पिलवा मन गोटेक रस के चूस लेन। इकर से फसल के बचाए लगिन मोक्रोटोपस दवाई के 100 मिलीलीटर प्रति एकड़ कर दर से 300 लीटर पानी में मिसाए के 10 से 15 दिनक भीतरे छिड़क देवें। दोसरा है अल्टरनेरिया ब्लाइट। सरसों कर पतई में भूरा रंगक चकता दिसक लागे, तैसे है इकर से सुरक्षा लगिन रिडोमिल दवाई के 100 मिलीलीटर मात्रा 400 लीटर पानी में मिसाए के 15 दिनक भीतरे छिड़क देख चाहिए। अब इतना करल बादे तो भाई फसल रोरे कर बहुत बढ़िया हो जाए। अब इकर कटनी कर का उपाय है? जखन देखें कि फसल कर फर सोना रंगक पियर हो जाए तखने ओकर कटनी कर देख चाहिए। कटनी करल में इकर उपजा भेटल बारह से इकर उपज 10 से 12 मन प्रति एकड़ होयल। झारखंड में राई या कि सरसों खेती कर उन्नत विधि कैसन है इखो जानू। राई सरसों समूह कर सात मुद तिलहनी फसल आहे। राई कर उपसमूह कर भीतरे राई, करने राई, काली और बनारसी राई और सरसों उपसमूह कर अंतर्गत तोरिया, पियर सरसों, लोटनी, गोभी सरसों और तारा मीरा कर खेती देश कर औरो भागमन में करल जायल। झारखंड राज्य में राई सरसों समूह कर तीन फसल और भारतीय राई, तोरिया और पियर सरसों कर खेती होयल। हिया प्रति हेक्टर औसत उपज 619 किलोग्राम आहे, जे भारत कर औसत उपज से बहुते कम आहे, माने कि 1169 किलोग्राम प्रति हेक्टर। कम उपज कर कारण तीन गो चिन्हा करल जाए है। बढ़िया किस्म कर चयन नी करे, असंतुलित खाद कर प्रयोग और बीमारी या कि पिलवा मन जे लाग जाए ना उकर रोकथाम नी करे। बढ़िया से बिहन लगाए कर विधि के अपनाए के 30 क्विंटल प्रति हेक्टर कर उपज करल जा सके। तकनीकी प्रसार पत्र कर माध्यम से राज्य में राई सरसों कर उपज बढ़ाए लगिन पहल करल जाथे, जेकर से झारखंड में पियर क्रांति लानल जा सकेल। तो देख ली किसान भाई कि हमरे मन यदि उन्नत किस्म कर प्रयोग करब, संतुलित खाद कर प्रयोग करब तो कैसन हमरे मन कर सरसों पियर पियर सोना लखे दिसी।